कभी-कभी ऐसा होता है कि काफ़ी सारी रोटियां बच जाती हैं, जैसे कि रोटियां एक्स्ट्रा बन गई या घर में किसी ने नहीं खाई तो सुबह कई रोटियां बच जाती हैं और उन्हें हमें फेंकना पड़ता है। लेकिन आज ना हम बची हुई रोटियों से इतनी मज़ेदार टेस्टी रेसिपी बनाने वाले हैं कि इसके बाद ना आपके घर में जब भी रोटियां बचेंगी तो आप उन्हें फेंकेंगे तो बिल्कुल नहीं। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये तीन रोटियां ली हैं जो कि रात की बची हुई हैं। अगर आप चाहें तो ताज़ा रोटी से भी ये नाश्ता बना सकते हैं। अब आपको करना क्या है, आपको एक बाउल में एक कप बेसन डाल देना है और अब आपको इसमें डालना है एक चम्मच चावल का आटा। इससे ना रेसिपी में अच्छा सा क्रिस्प आएगा। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को ना हाथों से क्रश करके डालिएगा, ये टेस्ट को भी बढ़ाएगा और ये डाइजेशन में हेल्पफुल होता है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दें, आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डालें, आधा चम्मच जा रहा है धनिया पाउडर। इसमें हम डालेंगे यहाँ पर एक चम्मच आमचूर पाउडर, जिससे अच्छा सा फ्लेवर आएगा खट्टा खट्टा। अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है, आधा चम्मच डाला है हल्दी पाउडर, दो पिंच डाल दें हींग। और अब आप सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर दें। अब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका बैटर तैयार करेंगे। देखिए पानी एक साथ बहुत ज़्यादा मत डालिएगा वरना बेसन में गुठलियाँ बन जाएंगी। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और अच्छी तरह मिक्स करते जाएं। बेसन का जो बैटर है ना वो बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। देखिए इस तरीके का बैटर हमें रखना है। अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर दो हरी मिर्च बारीक कट करके और साथ में डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। बेसन की कोई चीज़ बनाएं तो उसमें हरी मिर्च ज़रूर डालें, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब यहाँ पर देखिए ये मैंने एक रोटी ले ली है और इसके ऊपर हमने लैडल भर के ये बेसन वाला बैटर डाला है। इसे अच्छे से रोटी के ऊपर हमें ऐसे स्प्रेड कर देना है। रोटी को मैंने बेसन के बैटर से कवर कर दिया है। अब सेकंड रोटी इसके ऊपर हम रखने वाले हैं और इसके ऊपर भी ना हम ये बेसन वाला बैटर डालेंगे। अगर आप बैटर ज़्यादा पतला रखेंगे ना तो वो बाहर की तरफ बहने लगता है, तो बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी रखें। अब ये मैंने तीसरी रोटी रख दी है और इसके ऊपर भी ना हम बेसन का बैटर लगाएंगे। तो हमने पूरी रोटी को अच्छे से बैटर से कवर किया है। अब हमें क्या करना है, इसे स्टीम करना है। तो आप कोई भी नॉर्मल स्टील की प्लेट ले सकते हैं या इस तरह की जाली वाली प्लेट ले सकते हैं। इसे हल्का सा ऑयल या घी लगाकर आप चिकना कर लीजिए और जो आपने रोटियां तैयार करके रखी हैं ना वो आपको इसके अंदर रख देनी है। और अब हम इन्हें स्टीम करने वाले हैं। तो गैस पर एक कढ़ाई में मैंने पहले पानी गर्म करने रख दिया था और इस तरीके से हम इसे इसके अंदर रख देंगे और इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए भाप में अच्छे से पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। पंद्रह मिनट में ये अच्छी तरह पक जाता है और अब ना मैं इसे ओपन कर रही हूँ और ये देखिए जो बेसन का बैटर था ना बिल्कुल भी गीला नहीं है, अच्छे से ड्राई हो गया है। सारी चीज़ें अच्छी तरह भाप में पक चुकी हैं। अब इसे बाहर निकाल कर थोड़ी देर ठंडा कर लेना है।
और अब ये थोड़ा ठंडा हो चुका है तो मैं इसे कट कर रही हूँ। आप इसे अपनी मनपसंद शेप में कट कर सकते हैं। मैं इसके स्क्वायर पीस कट कर रही हूँ। इस तरह ना ये बहुत आसानी से कट हो जाएगा। ये जो नाश्ता है ना काफ़ी लेयर वाला बना है। देखिए कितनी सारी लेयर इसके अंदर आई हैं। तो ये नाश्ता खाने में भाई बहुत ही मज़ेदार है। अब गैस पर मैंने एक पैन रखा है जिसमें एक चम्मच तेल डालकर उसे गर्म कर लिया है। इसमें आधा चम्मच राई डाल देंगे और आधा चम्मच साबुत ज़ीरा। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। सभी चीज़ों को ना थोड़ा सा हमें भून लेना है। अब जो हमने नाश्ता तैयार करके रखा है वो हम इसके अंदर रखेंगे और इन्हें ना दोनों ही तरफ से हम थोड़ा थोड़ा सा सेक लेंगे, जिससे ना इसके ऊपर हल्की हल्की सी गोल्डन लेयर आ जाएगी और ये बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी हो जाएगा। तो यहाँ पर नाश्ता को पैन में रखने के बाद मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डाल दिया है और अब हम इसे दोनों तरफ से अच्छे से सेकेंगे। ये बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी चटपटा लेयर वाला नाश्ता है तैयार। और बस अब हम इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब इसे गर्मा-गर्म सर्व करें। तो जब भी आपको समझ ना आए कि नाश्ता में क्या बनाया जाए तो बस रात की बची हुई रोटियां ले लीजिए और उससे बहुत कम समय में कम इंग्रेडिएंट में ये मज़ेदार सा नाश्ता तैयार कीजिए। रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करें।